पूचो बहिया उन्होंने मुझे बुलाया मैं आ गया उन्होंने मुझे बोलने के लिए का मैंने राम जनम भूमी पर बोल दिया और मुझे वो बोलना था जो नौजवानों को पता नहीं था देश का इतिहास राम जनम भूमी का इतिहास मैंने बताया है और हिंदुस्तान के हर एक नौजवान को राश्ट्री सम्मान, स्वाविमान, गुलामी के प्रती खटाने के लिए जीवन भर प्रयास करते रहना चाहिए यही मेरा सब लोगों से अपेक्षा है, यही मेरी इच्छा है और मैं समझता हूँ इस विशय को सब लोगों ने स्विकार किया है 25 तारीक की सभा होगी आयोध्या में और हिंदु समाज अपना दुख और दर्द विक्त करेगा कुछ लोग इसे टालना चाहते हैं, कुछ इसको यह समझते हैं कि यह विशय हिंदु समाज के दिल से निकल गया है यह विशय जिन्दा है, हम यह दुनिया को दिखाना और बताना चाहते हैं